कॉलेज में विधि से मिलने के बाद देव के लिए मुश्किलें और भी ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। क्योंकि विधि के पेरेंट्स ने तो विधि का एमबीए में एडमिशन ये सोचकर करवाया था कि वो सब कुछ भूल जाएगी। और उन्हें इस बात का पूरा भरोसा होगा कि अब विधि देव से कभी नहीं मिलेगी और ना ही दोबारा उनका भरोसा तोड़ेगी। लेकिन दोस्तों, इश्क पर ज़ोर किसी का भी नहीं चलता। दोनों जैसे ही एमबीए कॉलेज में मिलेंगे तो उनके इमोशंस की बाढ़ आ जाएगी और यहाँ पर दोनों से ही अपने इमोशंस कंट्रोल नहीं होंगे। दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होंगे और एक दूसरे के साथ बहुत सारा टाइम भी स्पेंड करेंगे। दोनों एक दूसरे से मिलकर इतने ज़्यादा खुश होंगे कि उन्हें टाइम का कोई ध्यान ही नहीं रहेगा। अब यहाँ पर विधि को बाउंडेशन दी गई होगी कि उसे टाइम से पहले ही घर आना है। तो इसलिए विधि को जाना पड़ेगा और यहाँ पर देव को रियलाइज़ होगा कि वो विधि से मिल भी चुका है और इतना अच्छा टाइम भी स्पेंड किया है। लेकिन विधि के जाने के साथ से ही उसे विधि की वापस से याद सताने लगेगी और यहाँ पर देव को समझ में आएगा कि इस तरीके से तो काम नहीं चलेगा। उसने अभी अभी जो विधि के साथ बहुत ही अच्छा वक्त गुजारा था, जिसमें विधि ने जैसे ही उसे देखा तो वो उसके गले लग जाती है और दोनों किस तरीके से बस एक दूसरे को देखते ही रहते हैं। तो वही सब देव को याद आने वाला है और उसे रियलाइज़ होगा कि वो विधि से दूर नहीं रह सकता। देव फिर से एक बहुत ही बड़ी उलझन में फंस जाएगा कि क्या उसका और विधि का इस तरीके से मिलना ठीक था, लेकिन वो तो हर वक्त बस विधि के ही साथ रहना चाहता है तो अब उसे क्या करना चाहिए? दोस्तों, देव के मन में इमोशंस का इस तरीके से सैलाब आएगा कि घर जाकर तो वो पूरी तरीके से विधि की यादों में डूब जाएगा और विधि की दी हुई शर्ट पहनकर बैठ जाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ़ विधि भी बहुत ही ज़्यादा खुश होगी और वो टाइम से पहले ही घर भी पहुँच जाएगी। विधि को इतना ज़्यादा खुश देखकर माँ भी बहुत खुश होगी और उसे लगेगा कि विधि का एमबीए में एडमिशन करवाना उनका सबसे सही डिसीज़न था। अब उनका ये फैसला सही था या नहीं, ये तो आने वाले एपिसोड्स में ही पता चलेगा। बाकी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। Thanks for watching.